हेलो दोस्तों, आज मैं बनाने जा रही हूँ हरे चने की अंकुरित सैलेड, जो कि खाने में बहुत ही Tasty और स्वाद और healthy है। फ्रेंड्स, Tasty के साथ साथ healthy भी होना चाहिए। अगर आप जिम जाते हो या फिर अपना बहुत ज़्यादा ख्याल रखते हो तो फ्रेंड्स, इस protein से भरा हुआ सैलेड को ज़रूर बनाकर खाना चाहिए। इसे आपको डेली की रूटीन में भी खाना चाहिए। चलते हैं फ्रेंड्स इस सैलेड को बनाने के लिए। तो फ्रेंड्स, हमने यहाँ पे एक बाउल ले लिया है। अब हमने जो अंकुरित करके हरे चने को रखा था उसे हम ले लेंगे। तो हमने यहाँ पे एक कप अंकुरित हरा चना ले लिया है। आप इसके जगह पे काले चने भी ले सकते हो। और हमने यहाँ पे 100 ग्राम पनीर ले लिया है। और हमने यहाँ पे एक छोटा टुकड़ा खीरा को बारीक काट के इस तरीके से ले लिया है। हमने एक छोटा प्याज को बारीक काट के ले लिया है। टमाटर को भी हमने बारीक काट के ले लिया है। और हमने यहाँ पे आधे कप के करीब अनार के दाना ले लिया है। ये ऑप्शनल है, आप अगर आपके पास हो तो आप डाल सकते हो। अगर इसे आप डाल के खाते हो फ्रेंड्स, इसका स्वाद बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है। और हमने यहाँ पे फ्रेश हरी धनिया पत्ती ले लिया है बारीक काट के इसे भी। और फ्रेंड्स, हमने यहाँ पे एक हरी मिर्च को इस तरीके से बारीक काट के ले लिया है। अगर आपको पसंद हो तो इसे आप डाल सकते हो या फिर आप इसे स्किप भी कर सकते हो। इसके जगह पे आप काली मिर्च पाउडर डाल सकते हो। फ्रेंड्स, हमने यहाँ पे एक नींबू ले लिया है। इसे हम काट के इसका जूस को डालेंगे। इसका जो बीज है इसे हम नहीं डालेंगे। अगर ये उस पर डल गया, सैलेड पे डल गया तो ये फिर कड़वाहट लगने लगेगा। तो इसे हम इस तरीके से छान के हटा लेंगे या फिर आप बीज को साइड में कर ले। अब हम इसमें कुछ मसाले ऐड करेंगे। तो हमने यहाँ पे जीरा, काली मिर्च और काला नमक, जीरा और काली मिर्च को भून के पीस लिया है। उसी के साथ हमने यहाँ पे काला नमक डाल दिया था और इसमें हमने थोड़ी सी लाल मिर्च पाउडर डाला है। आप चाहे तो इसे स्किप भी कर सकते हो। और फ्रेंड्स, हमने यहाँ पे चाट मसाला ले लिया है आधा छोटा चम्मच। अब हम फ्रेंड्स सभी चीज़ों को इसमें अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। एक चम्मच भर के हमने जो मसाला तैयार किया है उसे डाल दिया है। आपको जितना पसंद हो आप उतना कम ज़्यादा कर सकते हो। अगर आप चाहे तो इनमें से सब्जियां भी स्किप कर सकते हो, लेकिन यहाँ में से खीरा हो गया, प्याज, टमाटर, अगर इन सबको आप डाल के खाते हो तो खाने में बहुत ही मज़ा आता है और ये उन्हीं की वजह से Tasty लगता है। तो इसे आप प्लेन भी बना के खा सकते हो या फिर आपको आप इन सभी सब्जियों को भी डाल के खा सकते हो। फ्रेंड्स, यहाँ पे ये स्प्राउट बन के तैयार हो गया है। तो अब हम इसे एक प्लेट में सर्व कर लेंगे। तो फ्रेंड्स, ये healthy सा स्प्राउट बन के तैयार हो गया है। आप इसे लंच, डिनर कभी भी बना के खा सकते हो।
फ्रेंड्स, इसे हम नींबू के साथ गार्निश करेंगे। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे ये प्रोटीन से भरा सैलेड बन तैयार हो गया है। तो कैसी लगी मेरी सैलेड की रेसिपी? अगर आपको पसंद आई हो तो लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करें। इसी तरह मैं healthy healthy recipe लेके आते रहूँगी। तब तक के लिए बाय बाय।